नमस्कार दोस्तों, एक नई पाम की वीडियो के साथ एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये विश्लेषण GO vlogs पे। यहाँ पे एक मेल हथेली हमारे सामने है और ख़ास बात देखिएगा यहाँ पे जो आपकी करियर और धन की रेखा है, इस तरह से सूर्य ग्रह से निकलकर एक रेखा इसको काट करके आगे बढ़ रही है और शनि को यहाँ पे बकरी बना रही है। और इसका प्रभाव किस पे पड़ रहा है? आपके शनि के क्षेत्र पे पड़ रहा है, आपके करियर और धन की रेखा पे पड़ रहा है, मानी बिल्कुल इसको खंडित कर रही है। देखिएगा, जो ये शनि है ना, ज्योतिष में जो नौकरी है वो पूरी तरह इसी शनि के अधीन होती है। व्यक्ति को नौकरी कैसे मिलेगी, कब मिलेगी, किन दशाओं में मिलेगी, किन स्थितियों में मिलेगी, कैसी परिस्थितियों में मिलेगी, इसके पीछे जो मुख्य प्लेनेट है ना, जो मुख्य ग्रह है ना, वो शनि है। हालांकि जो आपका कारोबार है ना, आपको इंडिपेंडेंट प्रोफेशन है ना, इसके लिए ये बृहस्पति जी जिम्मेदार हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो करियर और धन की ये रेखा है, ये भी आपका कोई भी करियर का मामला हो, चाहे कोई भी आपका करियर है, किसी भी फील्ड में है, उसको ये करियर और धन की रेखा रिप्रेजेंट करती है। आपका पास कितना धन होगा, ये धन और करियर की रेखा रिप्रेजेंट करती है, ये बताती है। और जब भाग्य स्थान पे इसको ये रेखाएं काट देती हैं तो व्यक्ति अगर नौकरी कर रहा हो तो ऐसी दशा में नौकरी पाने में, अगर नौकरी करने का प्रयास कर रहा हो, पाने का प्रयास कर रहा हो, तो नौकरी पाने में बहुत बड़ी दिक्कतें आ जाती हैं। और ऐसी दशा में नौकरी करने में समस्याओं की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। और ऐसी दशा में जातक को नौकरी पाने में, नौकरी करने में, नौकरी बदलने में दिक्कतें बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। अगर हथेली में शनि इस प्रकार से बिगड़ा हुआ है, रुष्ट है, गड़बड़ है, तो ऐसी दशा में आप अगर नौकरी पा भी जाएं तो नौकरी आप कर नहीं पाते हैं और बार-बार नौकरी में बदलाव होने की संभावना बनती है।
क्योंकि शनि बकरी है और जब शनि बकरी होता है तो ऐसे में आपके कार्यों में अड़चने बहुत ज़्यादा आ जाती हैं। ऐसी स्थिति में व्यक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है या जीवन में सब कुछ हो तो भी खुशियों में कमी आ जाती है, खुशियाँ नहीं रहती है। और कई बार व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, संघर्ष अपने चरम सीमा पे पहुंचता है, जो तनाव की स्थिति है मन मस्तिष्क पे उस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। करियर आपका सही से नहीं चल पाता है, क्योंकि करियर और धन की रेखा को ये रेखा काट रही है, तो ये विष योग यहाँ पे बन जाता है। तो ऐसी दशा में जो है करियर में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव व्यक्ति को झेलना पड़ता है। धन के मामले में व्यर्थ का धन खर्च हो जाता है, या यूँ कहें हम धन हथेली में बच नहीं पाता है, धन के मामले में समस्याएं आने बैठ जाती हैं। फिर क्या होता है जो आपकी हथेली में बता रहा है, जो आपके साथ हो रहा है, ये तो है शनि बकरी बकरी अवस्था में है, परिणाम दे रहा है, करियर और धन का मामला यहाँ पे गड़बड़ा गया है। सॉरी, अब क्या है कि ये इतना बकरी है, ये साढ़े सात वर्षों तक अपना प्रभाव देता है, लेकिन इसके दुष्परिणाम न पड़े इसके लिए आपको जरूरी चाहिए भाग्य स्थान का उपाय किया जाए, जिससे कहीं ना कहीं नौकरी में या आपके करियर में स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाए, धन का मामला थोड़ा सा जो है संतुलन अवस्था में आने बैठ जाए। अब ये बकरी स्थान में आ रहा है तो यहाँ से ये प्लेनेट जो मन का कारक है, मन को प्रभावित करता है, ये यहाँ पे गड़बड़ा गया है। और इसके गड़बड़ाने के कारण जो है कहीं ना कहीं जो है ये भाग भी गड़बड़ा गया है। देखिए एक चीज़ का प्रभाव कितनी चीज़ों पे पड़ रहा है। ये गड़बड़ा गया है और ये इसमें बहुत सारी लकीरें आ गई हैं और ये यहाँ पे जो है एक उठ सा गया है, नुकीला सा हो गया है। तो ये दोनों मिलके फिर क्या कर रहे हैं, ये तो कर ही रहा है परेशान, ये दोनों मिलके क्या कर रहे हैं, आपके मन को गड़बड़ रखे हुए हैं। दोनों मिलके मानसिक रूप से परेशानियां आपको दे रहे हैं। ये जहां आपको भावुक कर रहा है और ऐसी स्थिति में लाके खड़ा कर रहा है कि हो सकता है बात बात पर आग से आंसू बह जाए, इतना व्यक्ति जो है भावुक हो जाएगा या इमोशनली परेशान हो जाएगा। और चंद्रमा के कमज़ोर होने पर, चंद्रमा का अच्छा नहीं होने पे व्यक्ति का मन भी अच्छा नहीं रहता है, मन खराब होने बैठ जाता है, मन विचलित होने बैठ जाता है। और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम।
इसीलिए मन सही नहीं होगा तो निश्चित रूप से पेट की दिक्कतें भी आएंगी। चंद्रमा अगर नेगेटिव हो तो निश्चित तौर पे माँ का जो सुख है वो कम प्राप्त होता है या प्राप्त नहीं होता है। चंद्रमा अगर इस तरह से हो तो निश्चित मानिएगा नींद आने में दिक्कतों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। और ये फिर इस तरह से हो जाए, इसमें रेखाएं आ जाए, ये नुकीला हो जाए तो ये भी मानसिक परेशानियों को और बढ़ा देता है। किसी चीज़ को लेके व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोच भी रहा होता है, चिंता भी कर रहा होता है और बहुत ज़्यादा मेहनत और कठिनाइयों के बाद भी अभाव की स्थिति में ये ला के खड़ा करता है। और जो सुख है, चाहे परिवार का सुख है, चाहे दाम्पत्य जीवन का सुख है, चाहे असांसारिक सुख है, कोई भी सुख है, उस सुख में ये कमी करने का कार्य करता है। उस सुख का, उस ऐश्वर्य का जो भोग व्यक्ति को प्राप्त होना चाहिए, उस भोग में यहाँ पे कमी आ जाती है, क्योंकि ग्रह जो है कहीं ना कहीं अनबैलेंस हो रहे हैं। इतनी ज़्यादा मात्रा में ग्रह अनबैलेंस तब होते हैं कहीं ना कहीं आपने बहुत जल्दी में जो है अपना जीवनचर्या बदल दी हो, जो रूटीन है वो कहीं ना कहीं एकदम अनबैलेंस हो गया है आपका। सबसे पहले आपको, सबसे पहले जो उपाय क्या है, उपाय ये करना है कि अपना रूटीन आपको जो है थोड़ा सा सुधारना है। अगर आप कोई उपाय करें न करें कोई मतलब नहीं रखता है जब तक आपना आपने रूटीन नहीं संभाला। रूटीन को ठीक कर लीजिएगा, खान पान को ठीक कर लीजिएगा, बाहर का खाना थोड़ा बंद कर लीजिएगा, घर का खाना शुरू कर लीजिएगा। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा। हर जगह का पानी पीना बंद कर लीजिएगा, अपने घर से पानी लेके जाइएगा, उस पानी का सेवन कर लीजिएगा। हर जगह खाना, हर जगह पानी पीना, ये आपके ग्रहों को जो है ख़राब कर रहा है, हर जगह इसका प्रभाव पड़ रहा है। कोशिश करें अपने घर का खाना खाया जाए और समय समय पे खाना खाएं। ऐसे नहीं कि अभी खाया दो रोटी, पता नहीं शाम को मिल रहा नहीं मिल रहा, दिन में मिल रहा नहीं मिल रहा। थोड़ा सा रूटीन चेंज कर लीजिएगा, खान पान पे विशेष ध्यान दीजिएगा। और विशेषतर अगर बाहर का खाना खा रहे हैं तो बंद कर लीजिएगा, बाहर का पानी पी रहे हैं तो बंद कर लीजिएगा। अपने घर से पानी की व्यवस्था कर लीजिएगा, अपने घर से खाने की व्यवस्था कर लीजिएगा और थोड़ा सा रूटीन में परिवर्तन जरूर कर लीजिएगा। अन्यथा ऐसा ही रूटीन रहा तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगा, संभालना मुश्किल हो जाएगा। आपकी हथेली में कुछ नहीं है, अगर एक तरफ से देखा जाए ना, ग्रह स्थितियां भी अपने आप ठीक हो जाएंगी, लेकिन रूटीन है आपका वो बहुत गड़बड़ा गया है, चेंज हो गया है बिल्कुल।
आपको उसको सदा सुधारना है, अन्यथा जो है ये जिस तरह से जा रही है हथेली बहुत तीव्र गति से जो है ढाई सालों तक तो इसी रूप में ही दिखाई दे रही है, लेकिन थोड़ा थोड़ा वो करेंगे तो छः से आठ महीने के बाद थोड़ा थोड़ा जो है आपके अंडर में चीज़ें आएंगी और 18 महीने के बाद निश्चित रूप से आप चीज़ों को कवर कर पाएंगे। आपको एक सहजता से, सरलता से रास्ता मिलने बैठ जाएगा, चीज़ें स्मूथ होनी शुरू हो जाएंगी। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, आपकी जो करियर और धन की रेखा है वहाँ पे मंगल से एक रेखा आके जो है इसको काट रही है और यहाँ पे मस्तिष्क रेखा में जो है क्या कर रही है, ये मस्तिष्क रेखा में जो है मिल रही है, आगे नहीं बढ़ रही है। ये राहु की रेखा है। हथेली में वर्तमान समय में राहु का भी प्रभाव पड़ गया है और इसका जागता स्वरूप यहाँ पे भी है, ये यहाँ पे भी है, ये राहु का प्रभाव भी तीव्र गति से पड़ गया है। सिर्फ किसकी वजह से? सिर्फ इसकी वजह से, और कोई वजह नहीं है। मनी ये ठीक हो जाएगा तो सब ये ठीक हो जाएगा। सबसे ये रखना रखना है प्रायोरिटी पे। ये ठीक हो जाता है तो नीचे की सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। और जब ये यहाँ पे ये प्रभाव पड़ता है राहु का, तो सबसे पहले ये जीवन की रेखा को काट रहा है, तो निश्चित रूप से राहु निगेटिव हो गया है। क्या कर रहा है ये? कदम कदम पर मुश्किलें पैदा कर रहा है। किसको लेके? करियर और धन की रेखा को काट रहा है। करियर में उतार चढ़ाव आ गया है, पैसे रुपए को लेके, रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह आपको उतार चढ़ाव झेलने पड़ रहे हैं। और मस्तिष्क रेखा को टच कर रहा है, आगे नहीं बढ़ रही है, तो जिसके कारण क्या है, मन पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। मानसिक जो संतुलन है उसको बिखेरने का काम कर रहा है। जो डिसीजन लेने की क्षमता है उसमें बहुत ज़्यादा असर डालता हुआ दिखाई दे रहा है। और ऐसी दशा में जब ये बहुत ज़्यादा ख़राब अगर हो जाए तो कहीं ना कहीं व्यक्ति जो है नशे की तरफ जाता है। ज़्यादातर मामले में अल्कोहल लेता है, झूठ बोलता है, मजबूरी हो जाती है। फास्ट फूड ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा पसंद करता है या तमाम ऐसी चीज़ें पसंद करता है, खाता है जो शरीर में जहर पैदा करती है, शरीर को नुकसान पहुंचाती है। और फिर इसका प्रभाव आपके व्यक्तित्व पे पड़ता है, आपके सफलता के स्तर पे पड़ता है। तो आपको क्या करना है? रूटीन चेंज करना है। बहुत सरल है रूटीन चेंज करना, और ये मैं एक विधिवत तरीके से आपके व्हाट्सअप नंबर पे दूंगा। आपको बहुत सुंदर तरीके से करना है, बहुत सुंदर तरीके से। अब यहाँ पे एक चीज़ और देखिएगा, आप पूरी हथेली में देखेंगे तो रेखाओं का जाल जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। किसके कारण? सिर्फ और सिर्फ इसके कारण, इसके प्रभाव के कारण। क्योंकि इसका प्रभाव पड़ा, ये भाग जो है आपका अनबैलेंस हुआ, ये भाग अनबैलेंस हुआ, यहाँ पे ये स्थिति आई और अब पूरी हथेली में रेखाएं आ गई। क्यों आई हैं? वैज्ञानिक तरीके से देखिएगा, ज्योतिष के तरीके से मत देखो इसको। ये इसलिए आई है कि जो आपकी इसकी नसें हैं, कोशिकाएं हैं, वो आपके दिमाग से मिली रहती हैं और जो खून का संचरण होता है, यहाँ पूरी उंगलियों को, पूरे हाथ को, यहाँ पे एक ग्रंथि रहती है और ये सब जगह संचरण करती है और यहाँ की जो नस है वो दिमाग से मिली रहती है। और जब हमारे दिमाग में कुछ हलचल होती है, कुछ स्पंदन होता है, हमारे दिमाग कुछ योजनाएं बनाता है, सोचता है, तो उसकी लकीरें हमारी हथेली में उभर कर आती है। उस तरह सा ग्लो हमारी हथेली में, रंगत हमारी हथेली में उभर कर आती है और रेखाएं बनती हैं। सब दिमाग का कमाल है ये, क्योंकि ये हमारा शरीर का एक अंग है और इसकी नसें दिमाग से मिली हैं। दिमाग के सोचने पे, दिमाग के कार्य करने पे, दिमाग की योजनाएं बनाने पे इसमें परिवर्तन होता है। और हथेली में छः महीने में, ढाई वर्ष में, साढ़े तीन वर्ष में, साढ़े सात वर्ष में, नौ वर्ष में अलग अलग मानी इसमें जो है बदलाव होता रहता है। कुछ रेखाएं छोटी छोटी जो लेंस से देखी जाती है प्रत्येक दिन बदलती हैं। कुछ रेखाएं छः महीने में बदलती हैं, कुछ रेखाएं साल भर में बदलती हैं। ऐसा नहीं होता है कि एक बार आपने हाथ दिखा दिया तो रोज़ वही चलेगा, वही रीडिंग आपकी जीवन भर के लिए है। नहीं, जिस प्रकार से कुंडली में बदलाव होता है, वर्ष फल लगते हैं, वर्ष के अनुसार वो फल देता है, उसी प्रकार हथेली भी देती है। अब ये रेखाएं हैं, ऐसे थोड़ी पूरी जीवन भर इस तरह मकड़ जाला बना रहेगा, नहीं रहेगा। ढाई वर्षों तक अपना प्रभाव देती है, ढाई वर्षों तक रहेगी। अगर व्यक्ति ने अपना रूटीन चेंज नहीं किया या इसके उपाय नहीं किए तो पाँच वर्ष तक, फिर साढ़े सात वर्ष तक, फिर ये पूरी तरह ज़िंदगी को ले लेती है, अपने अंडर में कर लेती, फिर जीवन व्यर्थ हो जाता है। ये नेगेटिव ऊर्जा है। किस लिए आती है? सिर्फ इसलिए आई है, ठीक है ना, क्योंकि करियर और धन की रेखा को चपाट कर दिया, भाग्य स्थान को बकरी कर दिया, और क्या चाहिए? जब भाग्य स्थान पे ही कब्जा कर लिया और करियर और धन की रेखा को ही पकड़ लिया, फिर रहा क्या? सब कुछ तो यही है। और फिर क्या हुआ? मन के अंदर उलझन आ गई, ये जिस प्रकार से बता रही है, तनाव आ गया, कन्फ्यूजन में आ गया, उलझन में दिमाग आ गया, इसके कारण फिर सफलता का स्तर घट गया, आर्थिक रूप से व्यक्ति कमज़ोर होने बैठ जाए गया, संघर्ष बढ़ने बैठ गया, जो डेवलपमेंट है, जो प्रोग्रेस है, तीव्र गति से बाधित होने बैठ गया। फिर इसका प्रभाव रिश्तों पर पड़ता है। रिश्तों के मामले में भी व्यक्ति कहीं ना कहीं जो है अलग थलग होने बैठ जाता है। इसका प्रभाव व्यक्तित्व पे पड़ता है। कहीं ना कहीं व्यक्तित्व जो परखर कर निखर कर आना था वो नीचे की तरफ दबना शुरू हो जाता है। सबसे पहले अपनी इस नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव को ख़त्म करना है, इसके प्रभाव को ख़त्म करना है, बाकी का प्रभाव अपने आप ठीक हो जाएगा रूटीन बदलते ही। और निश्चित तौर पे आपको सभी चीज़ों को उभरने में ढाई वर्षों का समय लगेगा, उसके बाद ही बेहतरीन तरीके से चीज़ें आपके अंडर में आएंगी। तो सोचना नहीं है कि यार लंबा समय है, ऐसे सोचेंगे तो फिर और बगड़े बिगड़ेगा चीज़ें। जल्दी से चीज़ों को करना शुरू करें और जल्दी से ही परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। बेहतरीन तो ढाई वर्ष में होगा, लेकिन छः से आठ महीने के अंदर अंदर चीज़ें आनी शुरू हो जाएंगी। और जब 20-25 परसेंट फ़र्क पड़ जाता है, चीज़ें अपने अंडर में हो जाती है, तो व्यक्ति के अंदर काबिलियत होती है कि बाकी चीज़ों को वो ठीक करे, हर परिस्थिति को ठीक करे और करता है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे, ये उंगली सीधी खड़ी है, लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर बेहतरीन अवस्था में है। ये सीधी खड़ी है, मेहनती है, हर पल मेहनत करने के लिए तत्परता है। ये इस तरह से कर्व ले रही है। निश्चित रूप से यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा यहाँ पे प्रबल रूप लेती हुई दिखाई दे रही है। दोनों उंगलियां देखें तो बराबर स्थिति में हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। वर्तमान में धन और यश की भूख बहुत ज़्यादा है और आपके लिए वर्तमान में पैसा और सम्मान बहुत ज़रूरी चीज़ें है, नीड है। और मात्र जीवन का लक्ष्य भी इस समय जो है यही दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर सबसे छोटी उंगली देखें तो पूरी तरह से झुकी हुई दिखाई दे रही है आपकी रिंग फिंगर की तरफ। धन कमाने की जो ललक है आपके अंदर बहुत ज़्यादा रूप में यहाँ पे दिख रही है। अंगूठा अगर देखते हैं तो ये आपके बारे में बता रहा है कि व्यक्ति एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील भी है। और यहाँ पे अगर देखते हैं, हृदय की रेखा सीधी बृहस्पति से जाके मिल रही है। अगर ये शनि बकरी अवस्था से बाहर आता है, नेगेटिव प्रभाव आपके जीवन से चला जाता है, फिर ऐसी चीज उभर कर आ रही है, चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन दोबारा से व्यतीत करेंगे और श्रेष्ठता को हासिल करेंगे। यहाँ पे मस्तिष्क रेखा देखें, एकदम सुंदर है।
बौद्धिक स्तर आपका बहुत कमाल का है, विवेकवान व्यक्तित्व है और अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सोचने वाले व्यक्ति हैं आप। मस्तिष्क से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं आप। जिस भी क्षेत्र में कार्य करेंगे अपने मस्तिष्क का बहुत सुंदर ढंग से प्रयोग करेंगे। यहाँ पे जीवन की रेखा इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पे किस रेखा से मिल रही है? व्यापार की रेखा से। आने वाले समय में चाहे नौकरी करे चाहे वो करे, व्यापारी है, व्यापार के गुण ज़्यादा आएंगे और व्यापार में अपार सफलता की प्राप्ति होगी। लेकिन बहुत सारी रेखाएं काट रही हैं, ये तनाव की स्थिति, उलझन की स्थिति बहुत ज़्यादा आपके अंदर दे रही है। यहाँ पे करियर और धन की रेखा, इसके बारे में मैंने पहले बता दिया। सूर्य रेखा जारी है, अंत में दो भागों में बंट रही है। ये थोड़ा सा जो है दो चीज़ों को बताती है। एक तो गद्दी दिलाने वाली रेखा है, ये सम्मान दिलाने वाली रेखा है, यश दिलाने वाली रेखा है। लेकिन ये रेखा ये भी बताती है कि वर्तमान में परेशानियां जो घेर रही है ना, ऐसा लगता है कि परेशानी खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। इस प्रकार की चीज़ें ये बताती है, जिसके कारण मन में बहु विचार आ रहे हैं, मन विचारों को बिखेर रही है ये। कभी व्यक्ति ये करना चाह रहा है, कभी वो करना चाह रहा है और न ही इसमें सफल हो पा रहा, न उसमें सफल हो पा रहा है। मन जहाँ देखो वहीं असफलता व्यक्ति को दिखाई देने लग रही है। ये चीज़ यहाँ दिखाई दे रही है। सब चीज़ है व्यक्ति के अंदर, लेकिन पूर्णता प्राप्त नहीं हो पा रही है। सब कुछ ठीक है, लेकिन एक चीज़ के कारण सभी कुछ जो है कहीं ना कहीं अनबैलेंस हो गया। एक चीज़ के कारण, सिर्फ एक चीज़ के कारण चीज़ों में बिखराव आ गया है। संभालते नहीं संभल रही हैं, बल्कि और ज़्यादा बिखराव उसमें हो रहा है। ये आपकी हथेली में दिखाई दे रही है और इसका एक सिंपल रोजन है, इसको ठीक करना। और एक ही उपाय है जो थोड़ा सा रूटीन बदलेगा और सब कुछ उसी से ठीक होगा। बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो करना है वो वैज्ञानिक तरीके से करना है। जो करना है वो इस हिसाब से करना है कि आपके शरीर में उसका स्पंदन हो, रेखाएं बदले। पूजा की जगह पूजा आप जो सामान्य तरीके से कर रहे हैं करिएगा, योग की जगह योग जो सामान्य तरीके से कर रहे हैं करिएगा, लेकिन थोड़ा रूटीन बदल गया। और वही चीज़ मैं आपको व्हाट्सअप नंबर पे दे रहा हूँ। यहाँ पे अगर हम देखते हैं आपका निम्न मंगल रेखाओं से पटा पड़ा है। जब निम्न मंगल रेखाओं से पटा पड़ा रहता है, बहुत ज़्यादा रेखाएं रहते हैं, तो मन के अंदर ये कन्फ्यूजन को जन्म देता है, डिसीजन लेने की क्षमता में असर डालता है।
उलझन को जन्म देता है और शारीरिक विकार उत्पन्न करने बैठ जाए तो नज़र दोष देता है, नेत्र रोग, मानी चश्मा वगैरह चढ़ जाता है, नज़रें थोड़ा कमज़ोर हो जाती हैं। ज़्यादातर लोगों की इसमें ये ब्लड प्रेशर की समस्या भी दे देता है या पेट संबंधी समस्याएँ दे देता है या शारीरिक जो ऊर्जा है उसको कम करने का कार्य करता है, कॉन्फिडेंस लेवल को गिराता है, शरीर के जोड़ वगैरह काम नहीं करने बैठ जाते। लेकिन ऊपरी मंगल अच्छा है, ये पराक्रम दे रहा है आपके अंदर, समस्याओं से लड़ने की क्षमता दे रहा है आपके अंदर, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ इस चीज़ को बैलेंस कर रहा है। बृहस्पति अच्छा है, इसमें अध्यात्म की तरफ जाने वाली लाइन भी दिखा रही है। और बृहस्पति इस कदर है कि आने वाले समय में कहीं ना कहीं सांसारिक सुख, पारिवारिक सुख आपको मिलेगा। अभी इसकी तरफ देख रहा है तो परिवार को लेके भी कोई ना कोई चिंता आप करते रहते हैं, सोच करते रहते हैं, यार क्या होगा, कैसे होगा, किस प्रकार से बच्चों की पढ़ाई लिखाई होगी, ये तमाम चीज़ें जो है वो उलझन कहीं ना कहीं मन के अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है। सूर्य आपका जो है, शनि के बारे में हमने बता दिया, सूर्य आपका जो है बहुत डाउन है। वर्तमान समय में जो आप प्रयास कर रहे हैं वो पूर्ण रूप से सफल नहीं हो पा रहे हैं। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर निखर कर के नहीं आ रही हैं। आप व्यापार कर रहे हैं तो न तो वो विस्तार मिल रहा है, न वो फैलाव मिल रहा है, न वो ब्रांड उभर कर आ रहा है जो आना चाहिए। आप नौकरी कर रहे हैं, उसमें उतार चढ़ाव ज़्यादा दिखाई दे रहा है, वो ग्रोथ नहीं मिल पा रही है जिसके लिए अपने आप को आपने खपा दिया है। एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता मिलना थोड़ा कठिन हो रहा है। क्यों? क्योंकि आपके जो शारीरिक चक्कर है वो सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में नहीं है, जिसके कारण क्या है, शारीरिक स्वास्थ्य है, मानसिक स्वास्थ्य है, खुशहाली है, उत्साह है, ऊर्जा है, इन चीज़ों की धीरे-धीरे कमी आ रही है। इनकी आपको चिंता करनी पड़ रही है। तो सूर्य को भव्य करना है, फिर क्या होगा, शारीरिक स्वास्थ्य, खुशहाली, उत्साह, ऊर्जा, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये हमेशा आपके साथ रहेंगी। सूर्य भव्य हो, आपके शारीरिक चक्र सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में होंगे तो आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा, आपका जीवन सहजता से चलेगा। तो करिए ना, अपने भीतरी सूर्य को भव्य करिएगा सूर्य क्रिया द्वारा। यहाँ पे बुध देखें, बुध थोड़ा सा जो है नीचे की अवस्था में आ रहा है, है ठीक, लेकिन थोड़ा सा अगर व्यापार करने हो तो मध्यम स्थिति में है। कुल मिला के बात करें तो चीज़ें मैंने बता दी हैं, उपाय मैं आपकी हथेली में, आपकी व्हाट्सएप नंबर पे दे रहा हूँ।
लगभग लगभग ढाई साल के बाद चीज़ें बहुत बेहतरीन हो जाएंगी, अगर थोड़ा अपना रूटीन आपने बदल दिया तो। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।